दोस्तों, काफ़ी सारे लोगों को ये बिल्कुल भी नहीं पता होता है कि laptop से कोई भी फ़ोटो को, कोई भी वीडियो को pendrive में कैसे डालते हैं। अगर आपको नहीं पता है कि photo video laptop से pendrive के अंदर कैसे डाला जाता है तो फिर इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ कि आप अपने laptop से photo video या फिर कोई फाइल को जो है pendrive में कैसे डाल सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो LIKE, SHARE, SUBSCRIBE कर दीजिएगा। देखिए दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले तो आपको अपने pendrive को अपने laptop के साथ कनेक्ट करना है। कनेक्ट करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। आपके laptop में कुछ इस तरीके से पोर्ट बने होंगे, इन्हीं पोर्ट के अंदर आपको अपने pendrive को अटैच कर देना है। जैसे ही आप अटैच कर देंगे इन पोर्ट के अंदर तो आपका जो pendrive है वो आपके laptop के साथ कनेक्ट हो जाएगा। जब दोस्तों कनेक्ट हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपके पास मैसेज भी आ जाएगा कि जो आपका यूएसबी pendrive है वो कनेक्ट हो गया है। अब आपको क्या काम करना है, अपने pendrive को ओपन करना है, जिसके लिए आपको जो है ये जो this PC नाम का फोल्डर है आपको इस पर डबल क्लिक करके ओपन करना है। इसके बाद ये फोल्डर ओपन हो जाएगा। ये जो आप देख सकते हो सी से लेकर के ई तक जो ड्राइव बने हुए हैं, ये मेरे laptop के अंदर मैंने ड्राइव बनाए हैं। लेकिन जो एच ड्राइव आया है ये यूएसबी लिखा हुआ है, यही हमारा pendrive है। जब आप अपने laptop के साथ pendrive को कनेक्ट करोगे तो आपका इसी तरीके से लिखा हुआ मिल जाएगा। मैं इसे ओपन करके दिखाता हूँ। ये बिल्कुल एम्प्टी है, इसके अंदर कुछ भी अभी मैंने नहीं रखा है, बिल्कुल खाली है। अब इस pendrive के अंदर कोई भी वीडियो को, कोई भी फोटो को या फिर कोई भी डॉक्यूमेंट को अगर आप अपने laptop से इसके अंदर डालना चाहते हैं तो कैसे डालेंगे, चलिए वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपको ये पता होगा कि आपके laptop में कहाँ पर आपने वीडियो और फोटो को रखा है। जैसे कि मैं जी ड्राइव को ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं जो है ये वाला फोल्डर ओपन करता हूँ और यहाँ पर मैंने जो है थंबनेल नाम से एक फोल्डर बनाया है जिसके अंदर मैंने जो है अपने सारे के सारे थंबनेल रखे हैं। इन्हीं फोटो को जो है मैं pendrive के अंदर ले जा करके आपको दिखाता हूँ। जिस तरीके से मैं इन फोटो को लेके जाऊंगा सेम इसी तरीके से आप अपनी खुद की फोटो या फिर जो मर्जी वो फोटो को जो है वहां पर लेके जा सकते हो। तो एक ये हम फोटो ले लेंगे, एक ये वाली फोटो ले लेंगे। तो देखिए जब हम इसे सेलेक्ट कर रहे हैं तो इस पर क्लिक किए तो ये वाला अनसेलेक्ट हो गया है। तो दोनों को सेलेक्ट करने के लिए कंट्रोल बटन को दबा लेंगे, दोनों सेलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद जो है हम इसे सेलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद इसे सेलेक्ट कर लेंगे। मतलब अलग अलग पोजीशन से सेलेक्ट करने के लिए आपको कंट्रोल बटन दबा करके ही सिलेक्ट करना है। और आप चाहो तो एक ही बार में ढेर सारा भी सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर आपको यहाँ से लेकर के यहाँ तक सभी फोटो चाहिए तो पहली बार आप यहाँ पर क्लिक करिए और इसके बाद शिफ्ट बटन दबा करके लास्ट में क्लिक कर दोगे तो सभी का सभी एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा।
इसके अलावा सेलेक्ट करने का एक और तरीका है कि आप माउस का लेफ्ट बटन दबा करके इस तरीके से ड्रैग करेंगे तो भी जितनी फ़ोटो को आप सेलेक्ट करना चाहते हैं वो फ़ोटो सेलेक्ट हो जाएगी। लेकिन हम इन सभी फ़ोटो को नहीं लेके जाएंगे, बल्कि एक एक इसमें से जो है छांट करके लेके जाएंगे, जिसके लिए हम कंट्रोल बटन को दबा लेंगे, इस पर क्लिक करेंगे, इस पर, फिर इस पर, फिर इस पर। अगर आपको अलग अलग जगह से फ़ोटो लेके जाना है तो आप कंट्रोल बटन दबा के रखिए, इस तरीके से अलग अलग जगह से आप सिलेक्शन बना सकते हो। सिलेक्शन बनाने के बाद अब आपको इस फोटो पे ले जा करके राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉपी का, जिसकी शॉर्टकट भी यहाँ पर बताई गई है कंट्रोल प्लस सी। अगर आप कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस सी भी प्रेस कर देते हो तो ये जो आपने सेलेक्ट किया है ये सब का सब कॉपी हो जाएगा, या फिर आप इस पर भी क्लिक कर दोगे इस बटन पे तो भी ये कॉपी हो जाएगा। कॉपी हो जाने के बाद अब आपको यहाँ से जो है ये जो एरो दिया गया है यहाँ से पूरी तरीके से बाहर आ जाना है। बाहर आने के बाद जो आपने कॉपी किया है फोटो वो कॉपी ही रहेगा। अब आपको अपनी pendrive को ओपन करना है। ये हमारी pendrive है, हम इस पर डबल, डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। इस pendrive के अंदर अभी कोई भी फोल्डर नहीं बना है तो हम यहाँ पर एक फोल्डर बना लेंगे। हम यहाँ पर न्यू पर क्लिक करेंगे और फोल्डर पर क्लिक करके एक नया फोल्डर बना लेंगे जिसका नाम हम जो है फोटो रख देते हैं, ठीक है। इसके बाद जो है इस फोल्डर को डबल क्लिक करके ओपन करेंगे और इसी के अंदर जो हमने कॉपी किया है फोटो उसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने का दो तरीका है। पहला तो आप राइट क्लिक करके भी यहाँ पर पेस्ट का एक बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर दोगे तो पेस्ट हो जाएगा, वो फोटो यहाँ पर आ जाएगी। दूसरा तरीका यह है कि यहाँ पर शॉर्टकट भी बताया गया है, कंट्रोल के साथ we button दबाने से भी पेस्ट हो जाएगा। तो हम इस पर ही एक बार क्लिक कर देते हैं तो देखिए यहाँ पर सारी की सारी फोटो आ गई है। व्यू पर क्लिक करके हम लार्ज आइकन पे क्लिक कर देंगे तो देखिए जो जो हमने फोटो सेलेक्ट किया था वही सारी फोटो आई है। एक बार मैं आपको दोबारा से ये तरीका बता देता हूँ ताकि आपको सही तरीके से क्लियर हो जाए। सबसे पहले हम वो फोल्डर ओपन करेंगे जहां पर जो है हमने फोटो को रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर मान लीजिए हमने ये सारी की सारी फोटो रखी है। अब यहाँ से हम जो है उस फोटो को सिलेक्ट करेंगे जिसे हमें लेके जाना है। सिलेक्ट करने का तरीका मैंने आपको बता दिया है कि आप माउस का लेफ्ट क्लिक करके भी सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर जो है शिफ्ट बटन दबा करके भी इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हो, या फिर कंट्रोल बटन दबाने के बाद जितनी फोटो को आप लेके जाना चाहते हो वो फोटो सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद मैंने आपको बताया कि इसको जो है राइट क्लिक करके यहाँ से कॉपी कर लीजिएगा, या फिर जो है कंट्रोल के साथ सी बटन आप जब दबाएंगे तो कॉपी हो जाएगा। कंट्रोल के साथ सी बटन इस बार मैं दबा देता हूँ, कॉपी हो गया ये, ठीक है। कॉपी हो जाने के बाद जो भी फोटो आपको अपने pendrive के अंदर लेके जानी है उसको कॉपी कर लेने के बाद अब आपको जो है ये जो एरो बटन है इस पर क्लिक करके यहाँ से बाहर आ जाना है। बाहर आ जाने के बाद अब आपको अपने pendrive को ओपन करना है। इसके अंदर जो भी आपने फोल्डर बनाया है उसे ओपन करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। कंट्रोल we से भी आप पेस्ट कर सकते हो, राइट क्लिक करके भी पेस्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर इस बार जो है हम शॉर्टकट से पेस्ट करते हैं, कंट्रोल के साथ we button दबाते हैं तो यहाँ पर देखिए फोटो हमारी पेस्ट हो गई है जो हमने वहां से कॉपी की थी। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने laptop में से कोई भी फोटो को जो है अपने pendrive के अंदर डाल सकते हो, जिस तरीके से मैंने आपको एक तरीका ये बताया है। और दूसरा सबसे आसान तरीका ये भी है कि आप अगर विंडोज 11 इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक एक्स्ट्रा फीचर मिल जाता है। जैसे कि मैं विंडोज 11 इस्तेमाल करता हूं तो यहाँ पर जो है टैब को ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए ये हमारा पहला टैब खुला हुआ है this PC का।
इसके अंदर जो है हम U S B drive H को ओपन कर लेते हैं और इसके बाद जो है एक यहाँ पर प्लस पे क्लिक करके एक नया टैब इसके अंदर ओपन करते हैं this PC का, और जहाँ पर हमने अपने laptop के अंदर फ़ोटो रखा है उस फोल्डर को ओपन करेंगे। हम इस पर क्लिक करेंगे, फिर इस पर क्लिक करेंगे, फिर इस पर, तो हमारी laptop में जितनी भी फ़ोटो हमने रखी थी वो सारी की सारी आ गई है, ठीक है। अब ले जाने का एक और सबसे आसान तरीका ये है कि हमने जो है एक नए टैब के अंदर अपने pendrive वाले फोल्डर को ओपन कर लिया है और एक नए टैब के अंदर अपने laptop वाले फोल्डर को ओपन कर लिया है। अब यहाँ से जो भी फ़ोटो हमको लेके जाना है, जैसे कि मान लीजिए ये लोगो मुझे लेके जाना है, तो मैं क्या काम करूँगा, माउस का लेफ्ट बटन दबा करके ड्रैग करूँगा और यहाँ पर लाने के बाद फिर इस तरीके से छोड़ दूंगा तो इसकी एक कॉपी यहाँ पर आ जाएगी। देखिए इसकी कॉपी हमने जो है इस वाले के अंदर बना ली है, ये हमारा pendrive वाला फोल्डर है। इसी तरीके से अगर हमको ढेर सारा लेके आना है तो हम ढेर सारे को इस तरीके से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद जो है हम क्या काम करेंगे, इसको जो है इस तरीके से ड्रैग करके यहाँ पर ला करके छोड़ देंगे तो कॉपी पेस्ट करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ऑटोमेटिक जो है सारा का सारा इसके अंदर फ़ोटो आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो। मैं आपको जो है फिर से दिखा देता हूँ। ये हमारा जो है pendrive वाला फोल्डर है, हम इसे ओपन करेंगे। देखिए इसके अंदर सारी की सारी फ़ोटो आ गई है और जो हमने दूसरे टैब में ओपन किया है ये हमारा जो है laptop वाला फोल्डर हमने ओपन किया था। समझ में आ रहा है। अब मैं आपको बता देता हूँ कि आप अपने laptop से कोई भी वीडियो को कैसे जो है अपने pendrive के अंदर डाल सकते हो। तो सेम वही तरीका हम लोग अपनाएंगे। इसके लिए जो है जहां पर भी आपने वीडियो रखा है सबसे पहले अपने laptop में से उस फोल्डर को ओपन करेंगे। जैसे कि हमने जो है अपने laptop में डी ड्राइव के अंदर वीडियो को रखा है, हम डी ड्राइव ओपन करेंगे। यहाँ से फिल्मोरा रिकॉर्डिंग नाम से हमने एक फोल्डर बनाया है और जितनी भी मैंने वीडियो को रिकॉर्ड किया है वो सारे के सारे वीडियोज़ यहीं पर दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। अब इन वीडियो को अगर मुझे pendrive के अंदर लेके जाना है तो इसके लिए मुझे सेम वही काम करना है, जिस वीडियो को लेके जाना है उसको सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है, यहाँ से इसे कॉपी कर लेना है, ठीक है। जिस तरीके से हमने फोटो को कॉपी किया था सेम वही तरीका यहाँ पर भी काम करेगा। अब हमें क्या काम करना है, एक तो ये तरीका है कॉपी कर लीजिए, फिर बैक साइड से आ जाइए और pendrive को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर एक नया फोल्डर बना लेते हैं वीडियो के नाम से, क्योंकि हम फोटो में अगर इसे रखेंगे तो मिक्स हो जाएगा, इसलिए हम वीडियो नाम से एक नया फोल्डर बनाते हैं। इसको ओपन करेंगे और राइट क्लिक करके जो है इसको यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल we से भी या फिर इस पर पेस्ट पे क्लिक कर देंगे तो वीडियो जो है इसके अंदर पेस्ट होना शुरू हो जाएगा। और इसको मैं लार्ज आइकन करके आपको दिखा देता हूँ कि जो वीडियो हमने अपने laptop के अंदर से कॉपी किया था वो यहाँ पर आ गया है, ठीक है। इसी तरीके से दोस्तों आप जितने भी वीडियो को जो है अपने laptop से अपने pendrive के अंदर लेके जाना चाहते हो सेम यही तरीका काम करेगा। जैसे कि मैं आपको ढेर सारा ले जा करके दिखा देता हूँ। ये पाँच हम लोग लेके चलते हैं, राइट क्लिक करते हैं, यहाँ से हम कॉपी कर लेते हैं। इसके बाद जो है यहाँ पर हम पीछे आएंगे और अपना pendrive वाला फोल्डर ओपन करेंगे और वीडियो वाला, और इसके अंदर राइट क्लिक करके पेस्ट कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से जो है इसका ये जो है इसके अंदर कॉपी होना शुरू हो गया है।
जितनी बड़ी आप फाइल लोगे उतना समय लगेगा इसमें कॉपी होने में। तो देखिए इसमें ज़्यादा समय लग रहा है, ठीक है। तब तक ये कॉपी होता है तब तक मैं आपको एक और तरीका बता देता हूँ जो मैंने फ़ोटो वाले में इस्तेमाल किया था कि एक नए टैब में, मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ, एक नए टैब में जो है आप अपने laptop के उस फोल्डर को ओपन कर लीजिए जिस फोल्डर के अंदर आपने वीडियो रखा है। जैसे कि मैं जो है फिल्मोरा रिकॉर्डिंग वाला एक नए टैब में ओपन कर लेता हूँ। दूसरे टैब में जो है हम प्लस पे क्लिक करेंगे और अपना जो है pendrive वाला फोल्डर ओपन कर लेंगे। ये वाला pendrive वाला हमने फोल्डर ओपन कर लिया और इसके अंदर वीडियो वाला फोल्डर ओपन कर लेते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है। अब हमें क्या काम करना है, अपने laptop के फोल्डर से जो है अपने pendrive के फोल्डर में वीडियो को लेके जाना है। तो ये जो दीपावली वाला मैंने वीडियो बनाया है इसको लेके जाना है, तो मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा और लेफ्ट बटन दबा करके ड्रैग करके यहाँ पर ला करके छोड़ दूंगा। छोड़ने के बाद देखिए इस तरीके से ये, अ, कंप्लीट हो जाएगा 99% और 100%। और इसके बाद देखोगे यहाँ पर जो है वो वीडियो आ जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हो, ठीक है। इसी तरीके से अगर कोई दूसरा भी वीडियो लेके जाना है तो बस आप इस तरीके से ड्रैग करके इसके अंदर छोड़ दीजिए तो वो कॉपी होता रहेगा। आपके laptop के अंदर से आपके pendrive में जो है वो वीडियो कॉपी होते रहेंगे कुछ इस तरीके से। देखिए वो भी यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने laptop से कोई भी वीडियो को, कोई भी फ़ोटो को pendrive के अंदर डाल सकते हैं। और मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से हमने फ़ोटो और वीडियो को डालना सीखा है, इसी तरीके से आप कोई डॉक्यूमेंट को, ms word की फ़ाइल को, Excel की फ़ाइल को, photoshop की फ़ाइल को, जो कुछ भी आप अपने laptop से अपने pendrive के अंदर डालना चाहते हैं इसी तरीके से डाल सकते हैं। अब देखिए जितने भी हमने वीडियो अपने pendrive के अंदर डाले हैं वो सारे के सारे यहाँ पर आ गए हैं। मैं आपको जो है इसे कट करके भी दिखा देता हूँ। pendrive को ओपन करके हम यहाँ this PC को ओपन करेंगे और इसके बाद जो है देखिए pendrive हमारी बिल्कुल खाली थी, लेकिन अब जो है यहाँ पर थोड़ा सा भरा हुआ यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हम इसे ओपन करेंगे। फोटो के अंदर जितने भी हमने फोटो को रखा है pendrive के अंदर वो आ गया है और वीडियो के अंदर हमने जितने भी pendrive के अंदर वीडियो डाले हैं वो सारे के सारे वीडियो आ गए हैं। ध्यान आपको ये देना है कि जब आप pendrive निकालिएगा तो राइट क्लिक करके यहाँ पर इजेक्ट कर दीजिएगा। इजेक्ट करके निकालेंगे तो आपका pendrive जो है बेकार नहीं होगा, मतलब करप्ट नहीं होगा, सेफ्टी से निकलेगा, ठीक है। देखिए यहाँ से हमने इजेक्ट कर दिया है। अब हम अपने pendrive को आराम से जो है निकाल लेंगे। इसके बाद यहाँ से pendrive हट जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको पूरा डिटेल में समझाया है कि आप अपने laptop से कोई भी वीडियो, कोई भी फोटो, कोई भी फाइल, कोई भी डॉक्यूमेंट को अपने pendrive के अंदर कैसे डाल सकते हैं, पूरी डिटेल में जानकारी बताई है। लेकिन दोस्तों आपके मन में अगर कोई भी सवाल है, कोई भी कंफ्यूजन है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये विडियो पसंद आया है तो वीडियो को LIKE SHARE SUBSCRIBE कर दीजिएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।